रिम झिम गिरे सावन, सुलग सुलग जाए मन, भीगे आज इस मौसम में लगे कैसी अगन, रिम झिम गिरे सावन।
आज का मौसम कितना हसीन है ना?
एकदम रिमझिम बारिश और ठंडी हवा।
तो इस हसीन मौसम पे मैंने सोचा क्यों ना आज कुछ नमकीन बनाया जाए। तो चलिए आज का रेसिपी कौन सा है वो देखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Chetna and welcome back to my kitchen once again. आज मैं बनाने वाली हूँ मुरमुरा का नमकीन और इसे बनाने में बहुत ही आसान है, सिर्फ पाँच मिनट लगते हैं और एक बार बन गया तो आप किसी भी एयरटाइट कंटेनर में इसको स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी चाय कॉफ़ी पीने का मन करे उसके साथ इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं मुरमुरा का नमकीन। Let's get started.
इसे बनाने के लिए मैंने लिया हुआ है 250 ग्राम मुरमुरा, जिसे फरवी भी कहते हैं, और एकदम क्रिस्प होना ज़रूरी है। जस्ट इन केस आपका जो मुरमुरा है वो क्रिस्प नहीं है तो बनाने से पहले हो या फिर एक दो दिन पहले कड़ी धूप में एक दो घंटे के लिए रख दीजिए, एकदम क्रिस्पी बन जाएंगे। अब क्रिस्पी है या नहीं कैसे चेक करें? एक दो दाना ऐसे हाथ में लेके तोड़ के देखिए, अगर वो आसानी से टूट रहे तो इसका मतलब काफ़ी क्रिस्पी है। अब देख रहे हैं मेरा आसानी से टूट रहे, मेरा काफ़ी क्रिस्पी है क्योंकि अभी जस्ट पैकेट से ओपन की थी। अगर धूप भी नहीं है माइक्रोवेव में नहीं तो कढ़ाई में ड्राई रोस्ट भी कर सकते हैं, जिससे काफ़ी क्रिस्पी बनेंगे। इसके अलावा हमें चाहिए एक पूरा लहसुन, जिसको मैं स्लाइटली क्रश करके ली हूँ। फिर मूँगफली आधा बाउल पूरा मैं ली हूँ और उसके बाद कड़ी पत्ता पूरे दो डंठल है और फुटाना दाल, ये भी ऑलमोस्ट वन फोर्थ कप है, और तीन सूखी मिर्च। मसाले में हमें चाहिए हल्दी पाउडर, फिर लाल मिर्च पाउडर, फिर सरसों, फिर नमक और पीसी हुई चीनी। और इसके अलावा हमें तेल भी चाहिए। अभी हम कढ़ाई रख देते हैं। कढ़ाई पे सबसे पहले अगर आपका क्रिस्पी नहीं है तो आपको ऐसे ड्राई रोस्ट करना है। मेरा ऑलरेडी क्रिस्पी है फिर भी मैं दिखा रही हूँ। ऐसे स्लाइटली इसको ड्राई रोस्ट करते हैं और ध्यान रखिए इसके लिए हमेशा मोटी कढ़ाई ही लेनी है। अब दो तीन मिनट इसको फ्राई करने के बाद बीच बीच में चेक करिए ये क्रिस्प हुए कि नहीं। बस एक दाना वापस से लेके हम लोग जब इसको क्रश करेंगे आसानी से टूट रहा है, इसका मतलब क्रिस्पी है। तो अब इसको किसी बर्तन या परात में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इसे धूप में रखने से आपकी रोस्टिंग टाइम बच जाएगी। अब कढ़ाई मैंने खाली कर लिया है। अब इसमें तेल डालेंगे, पाँच से छः टेबलस्पून तेल डालें।
जैसे तेल गर्म होते ही इसमें डालेंगे सरसों। सरसों के बाद इसमें डालते मूंगफली। अगर आप मीडियम फ्लेम पे कर रहे हैं तो हाथ यहाँ पे बिल्कुल ना छोड़े, वरना मूंगफली जल्दी जल जाएंगे, इसलिए आप मोटी कढ़ाई ही यूज़ करें। और मूंगफली एकदम रोस्ट होने के बाद हम इसमें डालते हैं लहसुन, फिर सूखी मिर्च और इसके बाद अब डालते हैं कड़ी पत्ता। और अब फुटाना दाल ऐड कर रही हूँ। आप जो भी इसमें डाल रहे, भले वो फुटाना दाल हो या फिर लहसुन हो, मूंगफली हो, कड़ी पत्ता, आप अपने अकॉर्डिंगली इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे कि हमारे घर में बच्चों को इसका मूंगफली बहुत पसंद है और हम लोगों को लहसुन, तो इसको ज़्यादातर ज़्यादा मैं डालती हूँ। तो अब इसको अच्छे से एक बार फ्राई होने के बाद इसमें अब मसाला ऐड करते हैं। मसाला ऐड करते टाइम या तो गैस को सिम पे रखें या फिर बंद भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे सिम पे रख के डाल रही हूँ। सबसे पहले डालेंगे हल्दी पाउडर, फिर इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो दो चम्मच डाल दीजिएगा, अगर कम है तो कम। फिर नमक अपने स्वाद के अनुसार डाल दीजिए और ध्यान रहे थोड़ा मुरमुरा में भी होती है तो देख के डालें। और अब इसमें ऐड कर रही हूँ दो चम्मच शक्कर का पाउडर या पीसी हुई चीनी। अब इन सबको डालने के बाद हम अच्छे से मिक्स करेंगे। मूंगफली, फुटाना दाल, कड़ी पत्ता और लहसुन सारे के सारे क्रिस्पी हो चुके हैं। अब गैस को बंद कर देती हूँ और अब मुरमुरा मिक्स करेंगे। एकदम हल्के हाथों से इसको मिक्स करेंगे। आप चाहो तो दोनों हाथों में एक एक स्पून रख के दोनों हाथ से आप मिक्स कर सकते हैं, वो और भी आसान हो जाएगी। ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करिए और मुझे कमेंट करके बताइए कैसी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, अगर चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब हमारा मुरमुरा का नमकीन बिल्कुल तैयार हो चुकी है। मुझे तो देख के ही मुंह में पानी आ रही है, मन करे अभी के अभी खाऊं। तो इसको अभी हम सर्विंग बाउल में सर्व करते हैं। तो ये लीजिए हमारा मुरमुरा का नमकीन अब खाने के लिए तैयार है। साथ में वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching.